अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो दोस्तों आज हम करेंगे stc pay के ज़रिए इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन। पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश या आपको किसी भी कंट्री में ट्रांसफ़र करने हो तो यहाँ से आप कर सकते हैं। तो दोस्तों आपने अगर डिजिटल कार्ड और फिजिकल कार्ड stc pay का अप्लाई नहीं किया है तो आप मेरी पिछली वीडियोस को देखकर अप्लाई कर सकते हो stc pay का कार्ड। तो यहाँ पर अब हम करने वाले हैं इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन। तो उससे पहले आपने सिर्फ इतना सा काम करना है कि इस चैनल को subscribe कर लेना है। इस वीडियो के नीचे जो लाल subscribe का बटन है उस, उसको क्लिक करके इस चैनल को subscribe कर लेना है। अब यहाँ पर हम करेंगे इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन। तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा इंटरनेशनल ट्रांसफ़र का ऑप्शन। तो यहाँ पर इस ऑप्शन पे हम क्लिक कर देंगे। तो जैसे ही हम इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो हमारे पास ये विंडो ओपन हो जाएगी। अब यहाँ पर हमारे पास जो ऑप्शन है सबसे पहला ऐड न्यू रेसिपेंट, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। तो जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे तो हमारे पास ये विंडो ओपन हो जाएगी। और यहाँ पर हमें सबसे पहले तो beneficiary को ऐड करना है, जिसको हमने पैसे भेजने उसको हमने पहले उसका जो अकाउंट है या उसका जो नाम है वो आपने यहाँ पर एंटर करना है। तो मैं यहाँ पर भेज रहा हूँ अपने दोस्त को और अकाउंट में भेज रहा हूँ। तो मैं यहाँ पर फुल नेम की जगह पर उसका फुल नेम एंटर करूँगा और उसके बाद नीचे रिलेशनशिप है तो यहाँ पर क्लिक करेंगे, जो भी रिलेशनशिप है वो यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम रिलेटिव्स एंड फ्रेंड्स को सेलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद ऑप्शन आता है कंट्री का, तो यहाँ पर क्लिक करके कंट्री सेलेक्ट कर लीजिएगा। अगर आप पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश पैसे भेज रहे हैं, जो भी कंट्री, तो यहाँ से आप सेलेक्ट करेंगे। जैसा कि मैं पाकिस्तान भेज रहा हूँ तो मैं यहाँ पर पाकिस्तान को सेलेक्ट कर लूँगा और इसके नीचे आपके सामने ऑप्शन आ जाएगा डिलीवरी ऑप्शन का, तो इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे तो हमारे पास एक और विंडो ओपन हो जाएगी। अब यहाँ पर आपको कैश पिकअप यानी कि नाम के ऊपर पैसे भेजना है तो यहाँ पर कैश पिकअप सेलेक्ट कर लें। अगर आपने बैंक में पैसे भेजना है तो आप बैंक को सेलेक्ट करेंगे यानी कि ट्रांसफ़र टू बैंक अकाउंट। तो अभी मुझे बैंक अकाउंट में पैसे भेजने हैं तो ट्रांसफ़र टू बैंक अकाउंट को हम सेलेक्ट कर लेंगे और इसके बाद नीचे कंटिन्यू का बटन देखने को मिलेगा तो इसके ऊपर हम क्लिक कर देंगे। तो कंटिन्यू के बटन पे क्लिक करने के साथ अब हमारे पास ये नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर हमारे पास पहला ऑप्शन है बैंक नेम का, तो यहाँ पर जब हम क्लिक करेंगे तो पाकिस्तान के जितने भी बैंक्स हैं उनकी लिस्ट यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी और अकाउंट के जो डिजिट्स हैं वो भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। अब यहाँ पर मुझे मीज़ान बैंक में पैसे भेजने हैं तो मैं यहाँ पर मीज़ान बैंक को सेलेक्ट कर लूँगा। अब यहाँ पर सेलेक्ट करने के बाद हमें नीचे देखने को मिलेगा I ban and account number, तो यहाँ पर आप अकाउंट नंबर भी एंटर कर सकते हैं, लेकिन अच्छा है कि आपके पास I B A N number हो, इंटरनेशनल बैंक अकाउंट नंबर, तो वो यहाँ पर आप एंटर कर लें। तो मेरे पास आई बैन नंबर है तो मैं यहाँ पर आई बैन नंबर एंटर कर दूंगा और उसके बाद नीचे कंटिन्यू का बटन है तो मैं यहाँ पर कंटिन्यू के बटन पर क्लिक कर दूंगा। तो कंटिन्यू के बटन पर क्लिक करने के साथ ही अब हमारे पास ये नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। अच्छा, यहाँ पर ये जो पेज है ना, इसको आप नीचे डायरेक्ट कंटिन्यू पे भी क्लिक कर सकते हो। अब यहाँ पर इसमें सिर्फ ये पूछा गया है कि आप जिसको पैसे भेज रहे हो उसकी नेशनलिटी मालूम है आपको, मालूम है तो येस पे क्लिक करके उसकी नेशनलिटी सेलेक्ट कर लें। जैसा कि मैं यहाँ पर येस पे क्लिक करूँगा और beneficiary नेशनलिटी पे क्लिक करूँगा तो विंडो ओपन हो जाएगी और यहाँ से पाकिस्तान सेलेक्ट कर लूँगा कि जिसको मैं पैसे भेज रहा हूँ वो पाकिस्तानी है। और उसके बाद नीचे आता है एज, यानी कि क्या उम्र है उसकी, तो यहाँ से मैं येस पे क्लिक कर लूँगा कि भाई मुझे मालूम है उसकी एज। तो येस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर मैं एज एंटर कर लूँगा।
तकरीबन थर्टी फाइव ईयर्स ओल्ड है, तो मैं यहाँ पर कोई सी भी तकरीबन लिख देता हूँ, thirty five years old select कर लेता हूँ। तो मैंने ये सेलेक्ट कर ली है। अगर आपको नहीं मालूम तो आपको नो पे क्लिक रखना है और ऐसे भी कंटिन्यू कर सकते हो आप। तो मैंने यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया है। इसके बाद नीचे कंटिन्यू के बटन है, तो कंटिन्यू के बटन पे हम क्लिक कर देंगे। तो जैसे ही हम कंटिन्यू के बटन पे क्लिक करेंगे तो हमारी बेनिफिशरी ऐड हो जाएगी। अब यहाँ पर हमारे पास stc pay की जानिब से कॉल आएगी कि इस बेनिफिशरी को एक्टिव करना है। तो इस बेनिफिशरी को एक्टिव करने के लिए जो कॉल आएगी आपको उसको सुनना है और एक्टिव करना है। तो यहाँ पर मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ।
23. To proceed, please press 1. To cancel, press 2.
तो यहाँ पर हम एक को दबा लेंगे
Thank you. Goodbye.
और हमारी बेनिफिशरी जो हमने ऐड की है वो एक्टिव हो जाएगी। तो बेनिफिशरी हमारी एक्टिव हो चुकी है। इसके बाद नीचे दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे, चेक माय beneficiary लिस्ट, यानी कि लिस्ट चेक कर सकते हैं हम यहाँ से, या इसके नीचे एक और ऑप्शन है send money to Mohammad Salman, जो हमने ऐड किया है जिस बेनिफिशरी को डायरेक्ट सेंड कर सकते हैं। तो अभी हम चेक भी कर लेते हैं इसको। तो चेक माय beneficiary लिस्ट पर क्लिक कर लूँगा मैं और ये भी दिखा देता हूँ कि आपको कि बेनिफिशरी जो है वो एक्टिव हो चुकी है। तो दोस्तों यहाँ पर हमने बेनिफिशरी ऐड कर ली है, अप्रूव हो चुकी है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और इसके बाद आपको ट्रांसफ़र करने तो ट्रांसफ़र मनी का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो इस ट्रांसफ़र मनी के ऑप्शन पर हम क्लिक कर देंगे। तो जैसे ही ट्रांसफ़र मनी के ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे तो हमारे पास ये नेक्स्ट विंडो ओपन हो जाएगी। तो दोस्तों पैसे सेंड करने से पहले मैं आपको यहाँ पर एक चीज़ इंपॉर्टेंट बता दूँ कि आप यहाँ पर ये देखेंगे कि जब आप पैसे सेंड कर रहे होंगे तो आप उसका रेट कैसे चेक कर सकते हैं, और जब आप पैसे सेंड कर रहे होते तो रेट डाउन हो जाता है। ये भी मैं आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। तो सबसे पहले तो हम रेट चेक करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर एक रियाल लिखेंगे और उसके बाद नीचे आप चेक कर सकते हैं कि एक रियाल का जो पाकिस्तानी रुपया है वो seventy five point twenty two rupees है। अब मुझे एलेवन हंड्रेड रियाल ट्रांसफ़र करने हैं तो मैं यहाँ पर ग्यारह सौ रियाल एंटर कर देता हूँ। उसका जो भी पैसा है वो आप यहाँ पर आप देख सकते हो। उसके बाद पर्पस ऑफ ट्रांसफ़र के ऑप्शन पर हम क्लिक करके अपना पर्पस सेलेक्ट कर लेंगे। अब यहाँ से जो भी पर्पस है आपका, जैसे कि फैमिली एंड फ्रेंड एक्सपेंसेस है, तो मैं यहाँ पर फैमिली एंड फ्रेंड एक्सपेंसेस को सेलेक्ट कर लूँगा। और उसके बाद नीचे आपके पास एक ऑप्शन देखने को मिलेगा इंक्लूड ट्रांसफ़र फ़ी, यानी कि जो भी फ़ीस है वो इन्हीं ग्यारह सौ रियाल में कटेगी, या अगर आपने नहीं कटवानी यानी फ़ीस अलग से पे करनी है तो यहाँ पर आप इसको ऑप्शन को छोड़ सकते हैं। तो मुझे ग्यारह सौ रियाल में ही फ़ीस कटवानी है तो मैं इसको यहाँ से आप देख सकते हैं राइट साइड पे इसको ओपन कर लूँगा। अब इसके बाद नीचे agree to term and condition का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसके ऊपर हम चेक लगा देंगे और उसके बाद नीचे कंटिन्यू का बटन है तो इस कंटिन्यू के बटन पे क्लिक कर देंगे। तो कंटिन्यू के बटन पे क्लिक करने के साथ अब हमारे पास नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर हमें बेनिफिशरी की डेट ऑफ बर्थ को एंटर करना है, यानी तारीख़ पैदाइश को।
तो आपके जो भी बेनिफिशरी है उसकी जो तारीख़ पैदाइश है यानी कि डेट ऑफ बर्थ, वो यहाँ पर आप एंटर कर लोगे और उसके बाद नीचे कंटिन्यू का बटन देखने को मिलेगा। तो इस कंटिन्यू के बटन पर हमें क्लिक करना होगा। तो जैसे ही कंटिन्यू के बटन पर आप क्लिक करेंगे तो ये नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको समरी देखने को मिल जाएगी कि आप कितने पैसे ट्रांसफ़र कर रहे हो, क्या रेट है, कितने अमाउंट बन रही है। तो अब यहाँ पर आपको मैं एक चीज़ दिखा देता हूँ जो मैंने आपसे पहले कहा था कि एक रियाल जब हमने एंटर किया था तो पाकिस्तान के 75.22 रुपीज़ बन रहे थे, वो रेट बन रहा था, ठीक है। अब यहाँ पर देखो, मैंने जब 1100 रियाल भेजने हैं तो अब यहाँ पर एक्सचेंज रेट आप देख सकते हो कि 75.16 आ रहा है, यानी कि मैंने जब पैसे बढ़ाए, यानी कि अब जब मैंने अपने रियाल बढ़ाए तो यहाँ पर जो रेट है वो कम हो गया, 75.16 हो गया। तो इट्स मीन मैं जितने रियाल पैसे बढ़ाता रहूँगा, जितने रियाल मैं भेजूँगा तो रेट मुझे कम मिलेगा। ऐसा नहीं है कि stc pay में जो आपको रेट एक रियाल का दिखा रहे थे तो वही रेट मिल रहा था। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने जब 1100 रियाल भेजने पर आया मैं तो यहाँ पर एक्सचेंज रेट हो गया 75.16 एक रियाल का। तो यहाँ पर ये फ़र्क है stc pay में। और इसके बाद इसकी फ़ीस भी चेक कर लेते हैं। जब मैं इसको डाउन करूँगा तो अब यहाँ पर देख सकते हो कि जो फ़ीस है वो 15 रियाल है और जो वैट है वो 2.25 हलाले, यानी कि 17 रियाल 25 हलाले फ़ीस है। तो ये भी आप यहाँ पर चेक कर सकते हो। अब इसके बाद आपको ये ध्यान में रखना है कि जब भी आपने रियाल ट्रांसफ़र करने हैं तो आप रेट ज़रूर देख लेना है, एक्सचेंज रेट आखिर के अंदर। अब इसके बाद यहाँ पर आपको कंफर्म का बटन नीचे देखने को मिलेगा, तो इस कंफर्म के बटन पर आप क्लिक कर दोगे। तो कंफर्म के बटन पर क्लिक करने के साथ ही अब हमारे पास नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। अब यह है डिक्लेरेशन का पेज, यहाँ पर हमें कुछ भी नहीं करना है, बस हमें नीचे I agree का बटन देखने को मिलेगा। तो इस I agree के बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जब I agree के बटन पे क्लिक करेंगे तो हमारे mobile number पर आएगा ओटीपी कोड। तो वो ओटीपी कोड हमें अब एंटर करना होगा और ओटीपी कोड एंटर करने के साथ ही हमारी ट्रांजैक्शन कंप्लीट हो जाएगी और जो ट्रांजैक्शन कंप्लीट होगी उसका हमारे mobile number पर मैसेज भी रिसीव हो जाएगा। और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारी ट्रांजैक्शन कंप्लीट हो चुकी है। तो बस इसके बाद नीचे डन का बटन देखने को मिलेगा, तो इस डन के बटन पर हम क्लिक कर देंगे। तो दोस्तों इस तरह आप बेनिफिशरी को ऐड भी कर सकते हो stc pay में और इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन भी कर सकते हो। तो दोस्तों ये वीडियो अच्छी लगी हो तो like और शेयर भी कर देना और subscribe करना बिल्कुल भी मत भूलना।